Guys welcome back to the another video. तो आज की इस वीडियो में गाइस हम इस तरह की अमेजिंग सी Photo Editing करने वाले हैं। गाइस वीडियो बहुत ही अमेजिंग होने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए दोस्तों, आपको इस वीडियो से ज़रूर कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलिए गाइस बिना वक्त वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें Snapseed app को ओपन कर लेना है। तो ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। उसके बाद आपको प्लस वाला आइकन पे क्लिक करके अपनी फ़ोटो को ऐड करनी है। तो यहाँ पर से हमें अपनी फ़ोटो को ऐड कर लेना है। अब हमें अपनी फ़ोटो की एडिटिंग करनी है तो हम टूल्स पे जाएंगे और यहाँ पे नीचे जो विंटेज का ऑप्शन है उस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमें ट्वेल्व मोड पे रखना है और यहाँ पे थोड़ी सी एडजस्टमेंट करनी है, जैसे कि हमें सैचुरेशन को माइनस हंड्रेड पे कर देना है और ब्राइटनेस को हमें माइनस थर्टी फाइव के अप्रॉक्स रख लेना है। तो हमें ब्राइटनेस को माइनस थर्टी फाइव के अप्रॉक्स रख लेना है और उसके बाद जो स्टाइल स्ट्रेंथ है नीचे में उसे हमें प्लस थर्टी फाइव के अप्रॉक्स रख लेना है। तो हमें कुछ इस तरह का एडजस्टमेंट कर लेना है अपनी फ़ोटो में। इससे क्या होगी कि हमारी फ़ोटो में एक ब्लैक टोन जनरेट हो जाएगी। अब यहाँ पे जो स्किन में आ, हमारा जो इफेक्ट आ गया है उसको इरेज करना होगा हमें। तो इसको इरेज करने के लिए हम तो व्यू एडिट्स पे जाएंगे और उसके बाद फिर विंटेज पे क्लिक करके पेंसिल वाला आइकन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे इन्वर्ट पे हमें क्लिक करना है तो इफेक्ट हमारी अप्लाई हो जाएगी। उसके बाद अमाउंट को ज़ीरो रख करके हम यहाँ पे स्किन वाले पोर्शन पे यहाँ पे ब्रश कर देंगे। तो इससे क्या होगा कि हमारा स्किन वाला पोर्शन जो है उसमें से इफेक्ट इरेज हो जाएगा। तो यहाँ पे वीडियो थोड़ी फास्ट कर रहा हूँ दोस्तों ताकि आपका ज़्यादा टाइम ना लगे। तो यहाँ पे आपको अच्छी तरह से इरेज करना होगा अपनी फ़ोटो को। तो अब यहाँ पे पैर वाला पोर्शन है तो इसे हमें अमाउंट को बढ़ा लेना है सेवेंटी फाइव पे और यहाँ पे पैर वाले पोर्शन में सेवेंटी फाइव अमाउंट को रख करके यहाँ पे ब्रश कर देंगे हम। तो इससे क्या होगा कि हल्का इरेज होगा हमारी फ़ोटो, पूरा इरेज नहीं होगा। तो हमको भी वही चाहिए कि हमें ज़्यादा इरेज नहीं करना इसे। और इसके बाद एडजस्टमेंट होने के बाद हम आई वाले आइकन पे क्लिक करके चेक कर सकते हैं। और उसके बाद अप्लाई करने के लिए फिर हम राइट क्लिक करेंगे तो हमारी फ़ोटो में इफेक्ट अप्लाई हो जाएगी। अब यहाँ पे हमें फिर बैक आना है वापस और उसके बाद हमें यहाँ पे एक पीएनजी को ऐड करनी है, तो जिसके लिए हम डबल एक्सपोजर पे जाएंगे। तो नीचे जो यहाँ पे डबल एक्सपोजर का ऑप्शन है उस पर हम क्लिक करेंगे और इमेज ऐड करने वाला आइकन पे क्लिक करेंगे और हमें इस पीएनजी को ऐड कर लेनी है और इसके मोड को हमें ऐड पे रखना है, लाइटन पे रखना है हमें इसके मोड को। तो इस पीएनजी की डाउनलोड लिंक वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पर से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। और उसके बाद इसे ऐड करने के बाद हम अप्लाई कर देंगे। अब यहाँ पे हमें फेस से इरेज करना है तो इसके लिए फिर से हम व्यू एडिट्स पे जाएंगे और फिर से पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करके सबसे पहले तो इन्वर्ट कर लेंगे और यहाँ पर हमें अपने फेस पे इरेज कर देना है। तो कुछ इस तरह से हमें इरेज कर लेना है अपनी फ़ोटो को।
तो बाकी पोर्शंस में हमें रहने देना है, बस फेस पे और क्लॉथ्स पे आ गया है तो उसे हमें इरेज करना है। तो इतना हमें कर लेना है। और उसके बाद फिर अप्लाई करने के लिए हम राइट क्लिक कर देंगे। अब फिर हम बैक आएंगे और यहाँ पे और एक पीएनजी को ऐड करनी है, तो उसकी भी डाउनलोड लिंक आपकी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पर से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो इसे भी हम ऐड कर लेंगे और इसके मोड को हमें ऐड पे रखना है और कुछ इस तरह से हमें इसे एडजस्ट कर लेना है इसके पोजीशन को, और इसके बाद फिर अप्लाई कर देंगे। तो अप्लाई करने के बाद अब यहाँ पे हमें कुछ इफ़ेक्ट्स लगानी है जिससे हमारी फ़ोटो बिल्कुल रियलिस्टिक लगे। तो इसके लिए हम ग्रेनी फिल्म पे जाएंगे और यहाँ पे हमें बी ज़ीरो टू मोड है एक, उस पर हमें क्लिक करना है और ग्रेन को ज़ीरो कर लेना है। तो इससे हमारी फ़ोटो में एक अच्छी टोन जनरेट हो जाएगी हमारे पीएनजी के हिसाब से। और उसके बाद फिर हम अप्लाई कर देंगे। हमें और एक इफ़ेक्ट डालनी है तो उसके लिए हम ब्लर पे जाएंगे, यहाँ पे जो ब्लर का लेंस ब्लर का ऑप्शन है उस पर हम जाएंगे और यहाँ पे हमें अपने फेस के अलावे जितने पोर्शन हैं तो उस पर हम यहाँ पे ब्लर इफ़ेक्ट ऐड करेंगे। तो हमें कुछ इस तरह का शेप बना लेना है ब्लर इफ़ेक्ट में और उसके बाद इतनी एडजस्टमेंट कर लेनी है हमें। तो ट्रांजिशन को हमें हंड्रेड पे रखना है और ब्लर को कुछ इतना रखना है और उसके बाद फिर राइट क्लिक करके अप्लाई कर लेना है। तो इससे क्या होगा कि जो अदर पोर्शन है हमारे बॉडी के अलग अलावे, तो उसमें क्या होगा कि एक ब्लर इफेक्ट जनरेट हो जाएगा। अब उसके बाद हम फिर कर्व्स पे जाएंगे और यहाँ पे कर्व्स पे हमें थोड़ी एडवांस एडिटिंग करनी है। तो उसके लिए हम सबसे पहले तो रेड चैनल पे जाएंगे, तो रेड पे सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद फिर रेड के शेडो को इंक्रीज़ करेंगे और उसी तरह हाईलाइट को भी हम थोड़ा इंक्रीज़ करेंगे। तो इससे हमारी फ़ोटो में रेड टोन जनरेट होगी। और उसके बाद ग्रीन पे जाएंगे और इसके हाईलाइट को डाउन करेंगे और उसके बाद फिर नेक्स्ट हम आरजीबी पे जाएंगे और आरजीबी पे जाने के बाद यहाँ पे हमें शेडोज़ को डिक्रीज़ करना है और हाईलाइट को थोड़ा इंक्रीज़ करना है। तो इससे हमारी फ़ोटो में थोड़ी कंट्रास्ट ऐड हो जाएगी, तो इससे हमारी फ़ोटो की लुक थोड़ा बढ़ जाएगा, औसम हो जाएगा। और इसके बाद फिर हम अप्लाई कर देंगे।
इसके बाद हम लास्ट सिलेक्टिव टूल पे जाएंगे और यहाँ पे अपनी फेस को थोड़ा ब्राइट कर लेंगे। तो यहाँ पे फेस हमारी पहले से ब्राइट है तो इसे हम ज़्यादा इंक्रीज़ नहीं करेंगे, लेकिन अगर आपका फेस में ब्राइटनेस नहीं है तो इससे आप जा कर के इस टूल पे आप ब्राइटनेस को इंक्रीज़ करके अपनी फेस को ब्राइट कर सकते हो। तो हमारी फ़ोटो बन चुकी है दोस्तों, बिल्कुल परफेक्ट। अब सेव करने के लिए हम सेव वाले आइकन पे क्लिक कर देंगे। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो और अगर वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो लाइक ज़रूर कर दें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक कर दें। मिलता हूँ कैसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।